और आज इस वीडियो का टॉपिक है एग्ज़ाम हॉल में copy kaise likhen. यही डाउट हर एक स्टूडेंट का होता है। कुछ बातें हैं जिसे आप सुनकर जाइएगा, याद हर किसी को नहीं होता है। पंचानवे प्रतिशत लोग चोरी के भरोसे रहते हैं। कुछ याद रहे या ना रहे, एकदम शांत रहिए। एग्ज़ाम हॉल में बैठने से पहले एकदम अपने आप को शांत करिए। गीता के अनुसार जो इंसान शांत रहना सीख लिया, समझो मुश्किलों का सामना करना सीख लिया। सबसे पहला काम यही करना है कि अपने आप को शांत रखिए। और दूसरा काम, copy मिलते ही एकदम ध्यान से roll number, roll code, school name, subject, exam date भर लेना है। तीसरा काम, copy पर दिए गए क्वेश्चंस को एकदम बारीकी से पढ़ ले। चौथा काम, जो क्वेश्चंस का आंसर याद है उसे सबसे पहले जल्दी जल्दी लिख दे। पांचवा काम, जो क्वेश्चंस का आंसर पता नहीं है उसे इधर उधर दोस्त की सहायता से भरने की कोशिश करें। छठा काम, जब आपको लगे कि अब कोई चारा नहीं है, तब जो क्वेश्चंस का आंसर पता नहीं है उसे अपना मन से कुछ भी उसी से रिलेटेड आंसर भर दें। ओके। सातवां काम, सबसे इंपॉर्टेंट काम, copy को खाली मत छोड़ना, कुछ ना कुछ जरूर भरना। आठवां काम, copy लिखने के बाद जमा करने से पहले एक बार जरूर जांच लें, यानी झाड़ लें, और साथ ही रोल नंबर, रोल कोड फिर से जांच लें। और हाँ, एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, अपना से बेहतर करिएगा, अपना से बहुत अच्छा लिखने का प्रयास कीजिएगा। अगर हैंड राइटिंग आपको अगर बढ़िया रहेगा तो बढ़िया से बढ़िया नंबर भी उठेंगे। एग्ज़ाम हॉल में एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद आराम से घर आइए, दो चार घंटे सोइए पहले नंबर, फिर अगले सब्जेक्ट की तैयारी करना शुरू कर दीजिए।